सोमनाथ का नाम स्वभाव से है महत्वपूर्ण। सोम है चंद्रमा, नाथ है भगवान। ये दर्शाता है शिव की शक्ति को, मृत्यु को हराने की, सृष्टि का चक्र वो। सोमनाथ ज्योतिर्लिंग दिव्य और उज्जवल, भगवान शिव के नाम एक पवित्र स्थल। बारह में से एक ये तीर्थ न्यारा, हिंदू धर्म में भक्ति का अर्थ सारा। सोमनाथ की कहानी गहराई में छिपी पौराणिकता और इतिहास, रहस्य जो रही गुप्त। ये शुरू होती है चंद्र के संग, चंद्रमा देवता से जुड़ी हुई बंधन दक्ष प्रजापति की कन्याओं के साथ। रोहिणी को उन्होंने चुना था खास, अन्य छब्बीस के दिल में उनकी उपेक्षा रही। उपेक्षित पत्नियां नाराज हो गई, पिता दक्ष प्रजापति को शिकायत लगाई। क्रोधित दक्ष ने दिया तब श्राप, चंद्र की रोशनी गई, उसका संकट अब बढ़ा। चंद्रमा की रोशनी धीरे धीरे गई, सुकड़ने लगी, वह खो गई। उसने महसूस किया अपने कर्मों को, श्राप को कम करने के लिए भगवान शिव की ओर मोड़ा दृष्टि को। शिव की भक्ति और तप से भरा हृदय, चंद्र की वापसी आई, फिर आई चमक विशेष। सोमनाथ मंदिर में पूरा हुआ वरदान। चंद्र ने ज्योतिर्लिंग के रूप में किया था शिव जी का ध्यान। ऐतिहासिक महत्व भी है यहाँ बड़ा। भारतीय संस्कृति में गहरा संबंध है ये सर्वदा। ये मंदिर प्राचीन काल का है एक प्रतीक। मौर्य, चालुक्य, सोलंकी वंश के शासकों के संबंध इससे है जुड़ा। मुख्य मंदिर के प्रवेश द्वार की स्थिरता ऐसी है, उदय होते सूरज की प्रथम किरणों से जगमगाता है मंदिर का गर्भगृह सारा। ये व्यवस्था दिखाती है शिव जी की महिमा को, अंधकार को दूर करने वाले सूर्य के प्रकाश से निहारने को। ये दिखाती है प्राचीन काल की वास्तु विद्या को, पुराने मंदिर के निर्माण में सजगता और सूझबूझ को, पुराने समय की महिमा और आकाश गंगा का ज्ञान, ये सब है सोमनाथ मंदिर का अद्भुत दर्शन। ये स्थल इतना विशेष है कि मंदिर और दक्षिणी ध्रुव के बीच कोई भूमि नहीं है। ये मंदिर और दक्षिण ध्रुव के बीच एक सीधा दृष्टि बनाती है। भूकंप और गुरुत्वाकर्षण के प्राकृतिक प्रभाव क्या स्थल पर महसूस होते हैं बिल्कुल साफ। ये तथ्य सीधे धरती की गति और ग्रहकर्षण को बताते हैं। ये मंदिर को और भी विशेष बनाते हैं। विदेशी आक्रमण से और युद्ध की चोट से हुए बार बार मंदिर ध्वस्त और हुआ निर्माण बार बार। और आखिर बार सरदार पटेल के नेतृत्व में उन्नीस से उन्नीस सौ इक्यावन तक हुआ था पुनर्निर्माण। ये दिखाता है मंदिर की महत्वपूर्ण स्थिति आज़ादी के बाद के युग में भारत की पहचान के निर्माण की प्रवृत्ति। सोमनाथ मंदिर में एक प्राचीन लोहे का स्तंभ है, वाणा स्तंभ कहते हैं। स्तंभ मंदिर के प्रवेश द्वार में खड़ा है। तेईस फीट ऊंचा, साढ़े छः टन वजन है। चौथी या पांचवी शताब्दी में आया था। ब्रह्मी लिपि से उसे सजाया था। जो ये लोहा स्तंभ है, ये अद्भुत बात है। सदियों से जलवायु में रहा है, फिर भी रोशनी का उसका साथ है। वर्षा और गीलेपन में भी उसका चमकता है रंग। इतिहास और वैज्ञानिकों को इस पर है गर्व, ये है सबका संग। अरब प्रदेश से जुड़ी है सुनसान रात। मंदिर की धन दौलत और महिमा थी विशाल। विदेशी आक्रमणकारियों को आकर क्षतिग्रस्त किया था मंदिर को बार बार। 1026 में गजनी का महमूद आक्रमण है एक प्रसिद्ध व्याख्यान। मंदिर की लूट और सुंदर मूर्तियों का वर्णन था उनके कलामों में। विदेशी आक्रमणों के का सामना करके भी सोमनाथ मंदिर है अद्भुत विश्वास और भक्ति का प्रतीक। ग्यारहवीं शताब्दी में राजा भोज ने किया था मंदिर का पुनर्निर्माण। शिव की महिमा महान है, इसीलिए सोमनाथ मंदिर का ज्योतिर्लिंगों में पहला स्थान है।